नमस्ते किसान भाइयों, मैं Vinod Dibbe आपका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, धान के रोग और कीट के बारे में हम लोग एक सीरीज चला रहे हैं, उसी संदर्भ में एक हमारा एक वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग जानकारी लेने वाले हैं धान में जो penicle mights आता है और penicle blights आता है उसके बारे में, जिसे हम किसान भाई आम भाषा में तीतरा लोम ये भी कहते हैं। तो वो कैसा रहता है, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, वो हम आज देखने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस खेत में धान निकल चुका है, धान लगभग अभी भरते आ रहा है। और इसमें देखिए आपको ये एक धान है, इसमें आपको समझ में आएगा कि इसमें देखिए आपकी दाने काले पड़ रहे हैं और लाल पड़ रहे हैं। उसी प्रकार से देखिए इस लोम में भी आपको समझेगा कि सफ़ेद दाने पड़ रहे हैं। तो ये जो अटैक है दोस्तों, इसको penicle mights और penicle blight का अटैक बोलते हैं, दोनों एक साथ आता है। तो अगर इस तरीके का धान हमारे खेत में हो रहा है और उसका परसेंटेज दोस्तों पाँच परसेंट से ज़्यादा है, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, ऐसी सिचुएशन में हमें फवारनी करना ज़रूरी है। अगर ये आपके खेत में अगर दो से तीन परसेंट या पाँच परसेंट है तो आपको कोई फवारनी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम बढ़ता है तो आपके खेत में अगर ये प्रॉब्लम बढ़ रहा है तो हमें इसके लिए फवारनी करना आवश्यक है। तो ये आता है दोस्तों penicle mights, एक माइट्स बोलते हैं जिसको मकड़ी जिसे आम भाषा में बोलते बोलते हैं, और penicle blight या जिसे हम बोलेंगे कि लोम्बी पे आने वाला करपा, ये दोनों चीज़ जब साथ में आ जाती है तो इस तरीके का लक्षण जो है हमें दिखाई देता है। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या स्प्रे करना है, इसके लिए स्प्रे करना है एडमाइट नाम से एक माइटीसाइड है दोस्तों दवा, उसको ले लेना है 25 से 30 एम एल एक पंप में। और टोजिक जो है दोस्तों हमारी सदाबहार दवा, उसको लेना है 20 एम एल। ये दोनों का मिश्रण करके हमें इसका छिड़काव कर देना है, तो इस रोग पे आपको बहुत कंट्रोल मिल जाएगा। और फिर भी अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं। मेरा नंबर है eight six six eight five four six three six two. धन्यवाद, फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो में।